हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट और क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। आप में से बहुत सारे लोगों के रेगुलर बेसिस पे क्वेरीज आते रहते हैं कि सर हमें निफ्टी में TRADE करना चाहिए या फिर BANK NIFTY में TRADE करना चाहिए, निफ्टी और BANK NIFTY में किसमें TRADE करना ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा, किसमें TRADE करना ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि निफ्टी और BANK NIFTY किसमें TRADE करने से आपको ज़्यादा PROFIT मिलेगा, ज़्यादा PROFIT के चांसेस कौन आपको देता है, निफ्टी या BANK NIFTY. चलिए इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका nifty 50 का चार्ट है, 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला, जिसके बेसिस पे हम आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। यानी हमें यहाँ पे देखना है कि इंट्राडे ट्रेडिंग किसमें करना ज़्यादा फायदेमंद है, निफ्टी में करना ज़्यादा फायदेमंद है या फिर BANK NIFTY में किसमें TRADE करने से हमें ज़्यादा PROFIT मिलने की अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए देखते हैं कौन बेहतर है। सबसे पहले अगर हम निफ्टी की बात कर ले तो जैसा कि आपको पता होगा कि निफ्टी में इंडिया के जो भी लिस्टेड कंपनी है उसमें से टॉप 50 कंपनी आते हैं। जबकि यहाँ पे हम BANK NIFTY की बात करें, मैं आपको दिखाऊंगा अभी, BANK NIFTY में आपको बैंकिंग सेक्टर के जितने भी टॉप कंपनीज है वो यहाँ पे आते हैं और इसमें मैक्सिमम आपको 12 कंपनी के अप्रॉक्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर निफ्टी की अगर हम बात कर लें, इस 50 में से अगर कोई एक दो स्टॉक्स भी मेजर अपसाइड या फिर डाउनसाइड मूव दिखाता है तो उसका ज़्यादा इंपैक्ट निफ्टी पे देखने को हमें नहीं मिलता है। लेकिन अगर BANK NIFTY में 12 में से कोई दिग्गज स्टॉक्स आपका मेजर अपसाइड या फिर डाउनसाइड मूव दिखाता है, दो छोड़ दीजिए कोई एक भी दिखाता है, तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमें BANK NIFTY पे देखने को मिलता है। तो यही कारण होता है कि BANK NIFTY में आपको ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा, यानी BANK NIFTY आपको ज़्यादा वॉलेटाइल दिखेगा। वहीं अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपको रिलेटिवली लेस वॉलेटाइल दिखेगा। तो अगर आपको वॉलेटिलिटी मार्केट में TRADE करने की आदत नहीं है और अगर आप वॉलेटिलिटी को डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं, इस मार्केट में TRADE करना नहीं चाहते हैं, तो फिर आप BANK NIFTY को अवॉइड कर सकते हैं, तो फिर आप यहाँ पे निफ्टी को प्रेफर कर सकते हैं। अगर आपको मार्केट में वॉलेटिलिटी चाहिए, आप वॉलेटिलिटी को पसंद करते हैं और वॉलेटिलिटी में TRADE करना आता है, तो फिर आप BANK NIFTY को ज़्यादा प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी रहता है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी रिलेटिवली मिलता हुआ दिखेगा, यानी यहाँ पे आप ज़्यादा ट्रेड आसानी से बना सकते हैं, जबकि यहाँ पे आप कम ट्रेड बना पाएंगे। अगर आपका BANK NIFTY भी लगभग आपका 0.4% के आसपास का मूव दिखाता है, चाहे अपसाइड हो या डाउन साइड हो। वहीं आपका BANK NIFTY भी सेम परसेंटेज का मूव दिखाता है। तो आप BANK NIFTY में ट्रेड करके PROFIT बना सकते हैं, लेकिन निफ्टी की बात करें तो ये पार्टिकुलर एक रेंज में मूव करता हुआ दिखेगा और इस पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड करके PROFIT बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, BANK NIFTY में ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है, इसलिए जिनको ज़्यादा ट्रेड करना है, क्विक ट्रेड करना, वो BANK NIFTY को प्रेफर कर सकते हैं। और यहाँ पे आप इंडाइसेस में जाके देख सकते हैं, निफ्टी में अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको इंडिया के लिस्टेड टॉप फिफ्टीज कंपनी आपको ऊपर से नीचे तक दिख जाएंगे। अगर हम BANK NIFTY की बात करें, देखिए यहाँ पे आपको मैक्सिमम 12 स्टॉक्स ही देखने को मिलेंगे और जिसमें आपका हाई वेटेज वाला स्टॉक्स दो ही है, आईसीआईसीआई बैंक और आपका एचडीएफसी बैंक। यही दोनों मिला के लगभग 50% के करीब वेटेज रखता है। अब इन दोनों में से कोई भी एक स्टॉक्स आपका मेजर अपसाइड या डाउनसाइड मूव जाता है तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमें BANK NIFTY पे देखने को मिलता है। तो अगर आपको BANK NIFTY में ट्रेड करना है तो इन दोनों स्टॉक्स पे भी नज़र बना के रखना होगा। इन दोनों स्टॉक्स को आप अवॉइड करके BANK NIFTY में ट्रेड नहीं कर सकते हैं। और BANK NIFTY में ट्रेड करते हैं तो आपको आरबीआई के कमेंट पे भी नज़र रखना पड़ेगा कि आरबीआई का क्या व्यू है, उसका क्या स्टेटमेंट आ रहा है, ये सब कुछ आपको देखने की ज़रूरत होगी। जबकि अगर आप निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो आपको हर एक सेक्टर पे नज़र रखना पड़ेगा। आपको बैंकिंग सेक्टर पे, आईटी सेक्टर पे, इस तरह से टेलीकॉम सेक्टर पे, सब सेक्टर पे नज़र रखना पड़ेगा। जबकि BANK NIFTY में आपको सिर्फ बैंकिंग सेक्टर पे नज़र रखने की ज़रूरत है। तो सारे का अपना मेरिट्स और डिमेरिट्स है, बस एक चीज़ का फैक्टर है वॉलेटिलिटी का। बाकी अगर आप निफ्टी और BANK NIFTY दोनों को समझते हैं तो आपको क्या फाइंड करना, आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की ज़रूरत है। अगर आपको जहाँ पे भी बेहतर अपॉर्चुनिटी मिलता है वहाँ पे आप आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपको निफ्टी में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा बेहतर मिलता है तो वहाँ पे आप ट्रेड करके PROFIT बना सकते हो। अगर आपको BANK NIFTY में ज़्यादा बेहतर ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है तो आप BANK NIFTY में ट्रेड करके PROFIT बना सकते हो। यानी आप दोनों के लिए अपने आप को तैयार करो, दोनों को देखो, दोनों में से जहां पे बेहतर अपॉर्चुनिटी मिलता है वहां पे आप ट्रेड करो। फॉर एग्जांपल मैं आपको लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस का दिखाना चाहूंगा कि कहां पे हमें ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटी मिलता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हम एक चीज़ आपको दिखाना चाहेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम निफ्टी की बात कर लेते हैं, इस पे आएंगे उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना या फिर कैंडलस्टिक पैटर्न या फिर फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में सीखना है तो हमने स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया, आप उस कोर्स को देख सकते हैं जहां पे हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सारा कुछ बताया और हमने इस तरीके से बताया कि आप इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। आप फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सीख सकते हैं। Chart pattern, candlestick pattern, stock market का कंप्लीट कोर्स भी है जहां पे आपको पूरा जीरो लेवल से लेके एडवांस लेवल तक बताया गया है। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड जरूर कीजिए प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और उसके बाद आप विजिट करके जरूर देखिए, आपको कोर्स पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखना चाहेंगे फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ नवंबर को हमें BANK NIFTY, निफ्टी में क्या-क्या ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला। यहाँ पे सबसे पहले हम निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे अगर हम फोर्टीन ऑफ नवंबर की बात करें तो मार्केट ओपन हुआ, मार्केट ऊपर गया स्लाइटली। जब मार्केट ऊपर जा रहा था तो यहाँ पे जो बायर्स थे, जो बाय किए थे, वो हमें ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे थे। लेकिन एक पॉइंट पे जाने के बाद, यानी 18,400 के लेवल पे पहुंचने के बाद यहाँ पे क्या हुआ, सबसे पहले हमने देखा कि मैक्सिमम कॉल ओआई कहाँ पे था, 18,400 के करीब था। मतलब ये लेवल हमारे लिए एक ज़बरदस्त रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स। कैसे पावर का ट्रांसफर हो रहा, जैसे यहाँ पे आया long tail at the top banana start किया है। Long tail at the top का मतलब क्या है, long tail at the top का मतलब है कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो कमजोर होते हुए दिख रहे हैं और जो यहाँ पे हमें सेलर्स दिख रहा है वो काफ़ी हद तक हमें स्ट्रांग दिख रहा है। मतलब यहाँ से प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिखेगा। अब जैसे प्राइस यहाँ पे आपका नीचे साइड की तरफ आया है, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते हैं इस लेवल के आसपास, यानी 18,390 करीब हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं for the target price of this level, और अल्टीमेटली इस टारगेट प्राइस को हिट किया, यानी यहाँ से ऑल द वे 18,300 करीब आया, यानी यहाँ पे हमें अच्छा खासा PROFIT मिल गया। हमने क्या किया, हमने एक ऑप्शन चेन की मदद लिया जहाँ पे हाईएस्ट ओआई हमें दिखा था, और उसके बाद हमने कैंडल के स्ट्रेंथ को भी देखा, यानी प्राइस एक्शन और डेटा के बेसिस पे यहाँ पे हमने ट्रेड लिया है। उसके बाद हमें इस दिन कोई और ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं मिला था। फिर यहाँ पे हमें फिफ्टींथ ऑफ नवंबर को ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला। पे हमने क्या देखा कि प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे आपका ये हाई फॉर्म किया, ये हाई फॉर्म किया, इस दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया और इस दोनों लो को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है। और इसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर साइड की तरफ निकला, यानी यहाँ पे हमें ब्रेकआउट दिखा। और एक और चीज़, ये सारा हो कहाँ से रहा, ये हो रहा आपका 18,300 के लेवल से, जहाँ पे मैक्सिमम हमें पुट ओआई दिखा, मतलब ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। उसके बाद प्राइस यहाँ से ऑल द वे ऊपर गया, जैसे ऊपर गया हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जो आपका डेज हाई बना था उस टारगेट प्राइस के लिए। अब उसके बाद जैसे ही प्राइस इस डेज हाई को भी ब्रेक करके ऊपर निकला, यानी 18,380 के करीब निकला, तो यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। डेज हाई की अगर हम लेवल्स की बात करें तो 18,380 करीब है, तो यहाँ पे भी हम दोबारा से बाई साइड की तरफ एंट्री लेके ऑल द वे हम कहाँ 18,400 के ऊपर जा सकते थे। ऑल द वे यहाँ से भी हमें कुछ ना कुछ PROFIT आसानी से मिल जाता। तो इस तरीके से तो यहाँ पे अगर हम लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस यानी फोर्टीन और फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की बात करें तो यहाँ पे हमें थ्री ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला, जबकि हम BANK NIFTY में देखते हैं वहाँ पे हमें लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस में कितना ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता हुआ दिखा है।
तो यहाँ पे हम आ गए bank NIFTY के फाइव मिनट टाइम फ्रेम में और यहाँ पे भी हम देखेंगे कि इंट्राडे में हमें ट्रेड करने में ज़्यादा प्रॉफिटेबल है या नहीं है। तो सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि bank NIFTY आपका रिलेटिवली ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि निफ्टी के अगर हम लेवल्स की बात करें तो अभी आपका 18,400 करीब ट्रेड कर रहा है, जबकि bank NIFTY आपका 42,000 के आसपास ट्रेड कर रहा है, मतलब इसके डबल से भी ज़्यादा प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे अगर हम निफ्टी के लॉट साइज की बात करें तो 50 लॉट साइज है, जबकि इसका लॉट साइज आपका 25 है। तो देख सकते हैं जितना PROFIT आपको bank NIFTY में मिलेगा रिलेटिवली उतना ही PROFIT आपको निफ्टी मिलेगा, ज़्यादा कोई डिफरेंस आपको PROFIT में नहीं मिलेगा। बस आपको यहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए आपको ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मिलेगा भी। अब हम लास्ट दो दिन की ही बात कर लें, यहाँ पे अगर हम फोर्टीन ऑफ नवंबर की बात करें तो वहाँ पे सिस्टमेटिक पावर का ट्रांसफर होता हुआ दिखा, ऐसा यहाँ पे हमें कुछ नहीं दिखा, यानी इनिशियल में हमें कोई भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलता हुआ नहीं दिखा है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका ये हाई फॉर्म किया, फिर ये हाई फॉर्म किया, इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए हम इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, फिर नीचे में हम इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या बनता हुआ दिखा, यहाँ पे आपका सपोर्ट बनता हुआ दिखा, और ये सपोर्ट कहाँ बन रहा, 42,000 के क्रूशियल लेवल बन रहा, जहाँ पे हमें क्या दिखा, सबसे हाईएस्ट ओआई भी दिखा, मतलब डेटा भी सपोर्ट कर रहा कि ये 42,000 का लेवल क्रूशियल लेवल है जिसको ब्रेक करना आसान नहीं होगा, यहाँ से रिवर्सल आने के चांसेस ज़्यादा है। और जैसे यहाँ पे हमने ब्रेकआउट दिखा, हम क्या करेंगे, 42,000 करीब हम बाई साइड की तरफ जाएंगे और जो भी डेज हाई हमारा अभी तक बना है ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो पहले हम इस टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, फिर हम आगे और भी टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे। देख सकते हैं जो भी हमारा डेज हाई बना इसको आसानी से आपको हिट करता हुआ दिखा है, यानी यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे 200 पॉइंट ऊपर गया, यानी 200 पॉइंट का PROFIT हम यहाँ से आसानी से बना सकते हैं। फिर हमें इस दिन कोई और ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं मिला। उसके बाद हम फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की बात कर लेते हैं। फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी जो मैक्सिमम ओआई हमें देखने को मिल रहा था वो 42,000 के करीब पुट साइड की तरफ ही हमें ओआई देखने को मिल रहा था। अब प्राइस अगर वापस से 42,000 करीब आता या फिर प्रीवियस डेज लो के बराबर आता तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते थे, लेकिन ये इससे पहले ही आपका वापस ऊपर साइड की तरफ लौट गया, यानी यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा नहीं मिला, जबकि निफ्टी में यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला था। उसके बाद अल्टीमेटली क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे डेज हाई को जैसे ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाएगा, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते थे और यहाँ से ऑल द वे प्राइस आपका काफ़ी ऊपर तक गया, यानी यहाँ से हम 100 पॉइंट का PROFIT आसानी से बना सकते हैं। तो लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस में bank NIFTY की अगर हम बात करें तो bank NIFTY हमें कितना ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिया, सिर्फ दो ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिया। अगर हम ओवरऑल मार्केट को ऐसे ही देखें, कोई ज़बरदस्ती का ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड नहीं करे तो। जबकि अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने हमें थ्री ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिया। तो देख सकते हैं कि निफ्टी में हमें ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला in comparison to bank Nifty. अभी का सिचुएशन है, लेकिन हमेशा आपको ऐसा होता हुआ नहीं दिखेगा। आपको रिलेटिवली BANK NIFTY ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देगा, लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा देगा। और अभी आपको BANK NIFTY ज़्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दे रहा, लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा आपको ज़्यादा देगा। तो इसलिए दो चीज़ आपको बस ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर आप वोलेटाइल मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं तो आप BANK NIFTY को प्रेफर कीजिए। अगर आप वोलेटाइल मार्केट में ट्रेड करना प्रेफर नहीं करें, लेस वोलेटाइल मार्केट चाहते हैं, तो आप यहाँ पे निफ्टी को प्रेफर कर सकते हैं, या नहीं तो दोनों में से जो भी आपको बेहतर लगता है दोनों को तैयार कीजिए और जहाँ पे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है वहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं इसको लेके जो कंफ्यूजन होगा वो आपको दूर हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।